नमस्ते दोस्तों, आप लोग को लग रहा होगा कि आज मैं इस left over bread को क्यों लेकर आई हूँ। तो आज इस left over bread से हम बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनाएंगे। कुछ दिन पहले मैंने bread ki mithai बनाई थी जिसमें मैंने इस तरह से किनारे हटा दिए थे। इस ब्राउन ब्रेड का भी मैंने उसमें यूज नहीं किया और एक ब्रेड मेरे बच गए थे, तो मैं सोची इन ब्रेड को मैं क्यों बर्बाद करूं, तो क्यों ना इसकी एक स्वादिष्ट मिठाई बनाई जाए। आप लोग भी बहुत सी रेसिपी बनाते होंगे जिसमें ब्रेड के किनारे काट देते होंगे और वो ब्रेड बेकार चला जाता होगा। तो चलिए इस मिठाई को हम बनाना शुरू करते हैं। पूरी वीडियो देखिएगा जिससे कि आप भी इन बेकार पड़ी ब्रेड से आप बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बना ले। तो सबसे पहले जो बड़े वाले ब्रेड हैं उनके छोटे-छोटे टुकड़े तोड़ लेंगे जिससे कि हमें मिक्सी में पीसने में आसानी होगी। और जो आपके ब्रेड के जो किनारे हैं उसके भी हम छोटा छोटा तोड़ लेंगे और मिक्सी में हम इसे पीस लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से हमारा जो ब्रेड है वो अच्छे से पीस चुका है, ये बिल्कुल ब्रेड क्रम्स की तरह है। तो यहाँ पर हम एक बॉल में निकाल लेंगे और बचे हुए जो ब्रेड के किनारे उसे भी हम मिक्सी के जार में डालकर उसे भी हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस ब्रेड को अच्छे से पीस लिया है। अब इस जो पीसी हुई ब्रेड है इसे भी हम बॉल में डाल लेंगे। यहाँ पर अब हम मिठाई बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म करने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम इस कढ़ाई में घी डालेंगे। यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा घी का यूज नहीं किया है, बस एक चम्मच घी इसमें डालेंगे। घी को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही हमारी जो घी है अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो हमने जो ब्रेड को पीस के रखा था वो हम कढ़ाई में डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए इसे हमें भूनना है। हमें इस ब्रेड को तब तक भूनना है जब तक कि इस ब्रेड से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और इसका कलर इस तरह से हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। देख सकते हैं यहाँ पर ब्रेड अच्छे से भून चुका है। तो इसमें हम हाफ कप नारियल का बुरादा डालेंगे यानी डेसिकेटेड कोकोनट। अब इन दोनों को हम साथ में तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे जिससे कि जो नारियल का बुरादा है वो अच्छे से भून जाए और मिठाई में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। यहाँ पर हमारी जो ब्रेड और नारियल का जो बुरादा है वो अच्छे से भुन चुका है। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको ब्रेड से बिना गैस जलाए हुए बहुत ही टेस्टी सी मिठाई की रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम गैस का फ्लेम फिर से ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म करेंगे। अब यहाँ पर हम गर्म कढ़ाई में हाफ कप चीनी को हम कढ़ाई के तले में अच्छे से फैला देंगे। अगर आपके पास इस तरह की कढ़ाई नहीं हो तो उसे आप पैन में बना सकते हैं। इस चीनी को हमें कैरमेलाइज करना है। इस तरह से अच्छे से फैला दे और इस टाइम पर गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। हाई फ्लेम पर चीनी को कैरमेलाइज नहीं करें, नहीं तो आपकी चीनी जल सकती है। देख सकते हैं धीरे धीरे ही थोड़ी ही देर में जो चीनी है वो अच्छे से इसका कलर ब्राउन हो गया है और हमारी जो चीनी है कैरमेलाइज हो गई है। तो इस तरह से हम इसे चम्मच की हेल्प से चला लेंगे और देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। जब चीनी अच्छे से कैरमेलाइज हो जाए तब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक कप दूध ली है जिसमें हमने दूध की जो थोड़ी सी मलाई है वो भी मैंने ऐड कर दिया है, जिससे कि आपकी इस मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। जैसे ही कैरमलाइज चीनी में आप दूध डालेंगे तो इस तरह से जो चीनी है वो इकट्ठा हो जाएगा। तो उसे आप लो फ्लेम कर कर धीरे धीरे इसे आप पिघला लें। अगर आप हल्का सा गर्म दूध का यूज करेंगे तो इसे आपको घोलने में आसानी होगी। बस थोड़ी ही देर में आप देख सकते हैं इस तरह से दूध में जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें हमने जो ब्रेड और नारियल का बुरादा जो भून के रखा था वो इसमें हम डाल देंगे। इस टाइम पर हम गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही आपको मिक्स करेंगे, हल्का सा आपको ये मिक्सचर ड्राई लगे तो इसमें आप थोड़ा सा दूध ऊपर से ऐड कर सकते हैं और दूध डालकर इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर ले। अगर आपके मिठाई का मिक्सचर अगर ड्राई ना लगे तो उसमें दूध ऐड ना करें। और यहाँ पर हम दो से तीन इलायची को कूट कर डालेंगे। देख सकते हैं इस तरह से जब हमारी मिठाई का जो मिक्सचर है इकट्ठा होने लगे तो समझ जाए आपकी मिठाई सेट होने के लिए तैयार है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और यहाँ पर हम एक मिठाई को सेट करने के लिए एक बर्तन लेंगे जिसमें हम घी डालेंगे और घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि मिठाई निकालने टाइम इसे आसानी हो। तो यहाँ पर हमने बर्तन को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम मिठाई के मिक्सचर को इस बर्तन में डाल देंगे। अगर आप leftoverbred से इतनी टेस्टी मिठाई किसी को बनाकर खिला देंगे तो कोई विश्वास कर ही नहीं पाएगा कि आपने इसे leftoverbred से बना के खिलाया है। बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर हमने इस बर्तन में मिठाई की सारे मिक्सचर को निकाल लिया है। चम्मच से इस तरह से अच्छे से इसे हम एक सार कर लेंगे और ऊपर से आप अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट को काट कर ऊपर से गार्निश कर ले। यहाँ पर मैंने काजू और बादाम को पतले पतले टुकड़ों में काट लिया है और ऊपर से हम अच्छे से इसे गार्निश कर लेंगे। चाहे तो आप चांदी के वर्क से भी इसे गार्निश कर सकते हैं। अब इस तरह से चम्मच की हेल्प से अच्छे से हम ड्राई फ्रूट को मिठाई में अंदर अच्छे से चिपका देंगे। अब इस मिठाई को हमें 10 से 15 मिनट के लिए ठंडी कर लेनी है, क्योंकि ठंडा होने के बाद इसे आप पीस में काटेंगे तो आसानी से कटेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं 10 मिनट में हमारी जो मिठाई है अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसे आप जितनी बड़ी साइज़ की चाकू की हेल्प से इसके पीस काटने हो आप काट लें। तो सबसे पहले हम इस तरह से सभी तरफ से इसके किनारे अच्छे से हटा लेंगे और इसे उल्टा करेंगे, आसानी से आपकी जो ब्रेड की मिठाई है वो निकल आएगी। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी कलर इस ब्रेड की मिठाई में आई है। तो अब इसे हम अपने मनपसंद साइज से काट लेंगे। अगर इस ब्रेड की मिठाई की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और यहाँ पर हमने सारी मिठाइयों को काट लिया है। एक बार आप मेरे बताए हुए रेसिपी से इस मिठाई को घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट कर ज़रूर बताएं कि आपको ये मिठाई कैसी लगी।